गुड मॉर्निंग बच्चों। बच्चों, ये आपका एक revision test है। कल मैंने आपको विशेषण शब्द बताए थे, बहुत अच्छे से समझाया था। उसी में से कुछ चीज़ें मैंने आज टेस्ट के लिए दी हैं, मैं इनको बता देती हूँ। टेस्ट आपके पास अभी भेज दूँगी, आप इसको कर लेना और जो कुछ नहीं आता हो तो उसको लर्न भी कर लेना, पेपर आपके पास है। ये सर विशेषण वाला पेपर आपके पास होगा फ़ोन में, तो उसमें से देख के या कॉपी में लिख के जैसे भी आपका मन करे इसको लर्न कर लेना, अगर कोई चीज़ नहीं आती हो तो आज के टेस्ट में से। बच्चों, पहला इसमें क्वेश्चन मैंने दिया है, चित्रों के आधार पर संज्ञा व विशेषण लिखिए। संज्ञा माने ये क्या चीज़ है और ये कैसा है। फॉर एग्ज़ाम्पल मैं एक बता देती हूँ, जैसे ये टमाटर है और ये लाल रंग का है तो इसको लिखेंगे लाल टमाटर या लिखेंगे बड़ा टमाटर, बड़ा सा भी है ये, बहुत छोटा नहीं है। तो इस तरह आपको ये पेड़ है, ये बिल्ली है, ये फूल है और ये लड़का है, ये मैंने सब एग्जाम्पल आपको समझाए भी थे। तो इनको इनका संज्ञा भी लिखना है, यानी इनका नाम भी लिखना है, ये क्या चीज़ है और ये कैसे हैं ये भी लिखना है, इनकी विशेषता भी बतानी है। विशेषता बताने वाला भी एक शब्द लिखना है। इस तरह ये टेस्ट करेंगे आप समझ समझ के, किसी बड़े की भी हेल्प ले सकते हैं, पर सारा उनसे पूछ पूछ के मत लिखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिक्त स्थान भरो। रिक्त माने खाली, स्थान माने जगह, आपको खाली जगह भरनी है। यहाँ पे मैंने लिखा है, संज्ञा या सर्वनाम की डैश बताने वाले शब्दों को डैश कहते हैं। इसमें दो शब्द भरेंगे आप, पहला ऊपर की लाइन में और दूसरा नीचे की लाइन में। क्या कहते हैं किसको, ये आपको दोनों शब्द भरने हैं। बच्चों, नीचे एक बादल सा बनाया है मैंने, उसमें कुछ विशेषण शब्द हैं और कुछ संज्ञा शब्द हैं। मैं आपको बिल्कुल क्लियर बता रही हूँ, कुछ विशेषण शब्द हैं और कुछ संज्ञा शब्द हैं जो नाम वाले शब्द हैं। तो आपको इनमें से चुनकर आठ विशेषण शब्द, one two three four five six seven eight, आठ विशेषण शब्द यहाँ पर लिखने हैं खाली जगह में। तो ये टेस्ट है आपका। इसके बाद एक टेस्ट और है एक पेज, इसमें कॉलम क तथा खा को मिलाइए। ये भी कल मैंने क्वेश्चन कराया था, सब क्वेश्चन मैंने आपको कल कराए थे, तो उसी में से आपको करना है। नीला क्या चीज़ है, इधर से मिलाना है। स्वादिष्ट क्या चीज़ है, इधर मिलाना है। सुंदर क्या है, दस किलो क्या है, मीठे क्या है और खट्टा क्या है, ये आपको मैचिंग करने हैं। तो ये टेस्ट आप कर लेंगे और इनमें से बच्चों अगर कुछ नहीं भी आता हो तो उसको लर्न कर लेंगे। बाकी आपका टिप टिपवा तक का लेसन का आएगा, उसमें वन लेसन से टिप टिपवा तक संज्ञा आएगी, सर्वनाम आएंगे, विशेषण आएंगे, क्रिया वाले शब्द आएंगे, ये सब आपके टेस्ट में आएगा। तो इस सब को आप लर्न कर लेना। अभी दो तीन दिन का टाइम है आपके पास में, पहले ये टेस्ट करेंगे बैठ करके और फिर अपना टेस्ट का रिवीजन करेंगे और सब्जेक्ट का भी करेंगे, हिंदी का भी करेंगे अच्छी तरह से। थैंक यू बच्चों, ओके।